नमस्कार दोस्तों मैं दीपक वग्राप फिर्शाब के साथ दोस्तों आज हम लोग जो हमारे 3D400 की बेस्ट टेखनीक से उसके बारे में बात करेंगे सबसे पहला है डीले मोड तो सबसे पहले हम लोग डीले मोड को शूट करते हैं दोस्तों डीले मोड आण करने के लिए option मिलेगा आपको delay यानि कि यहाँ पर by default यह off होता है इसके अंदर जाके आपको इसे on करना है और चितना आपको delay flash fire करना है आप इससे set कर सकते हो मालो कि आज का मेरा जो timer है मेरा shutter speed है वो एक second का फिला जो मैं आपको demo दिखाने वालो one second का shot है तो मैं one second होने से पहले चाहता हूँ कि यह flash fire हो जाए मतलब कि approximately आप देख सकते हो 0.95 second पर यह set होगा तो चलिए shot लेते हैं और बढ़िया से image क्लिक करते है दोस्तों डिले मोड कैप्सर करने के लिए आप देख सकते हो मेरे camera का setting है वो यहां से में change कर रहा हूँ मैंने set जो किया है 0.95 second मतलब कि मुझे अपनी shutter speed एक second तक लेके जानी है आप देख सकते हो यह one full second जो है camera का shutter speed है अब इसका lighting setup कैसे करना है वो मैं आपको दिखाता हू दोस्तों setting आपने देखा now आप देख सकते हो मैं यहां पर इसको test fire दे रहा हूँ और जैसे test fire देता हूँ एक second बाद flash fire होता है अब मैं अपनी model मांशी को बलाता हूँ और उसके एक दो images capture करता हूँ yes मैं please come forward हमारे साथ है मांशी और मैं इसका पहला image यहां पर capture कर रहा हू तो आप देख सकते हूँ कि camera को मैं यहां पर लगा रहा हूँ और madam आपको यहां पर जाना है और एक second जब मैं बोलू three two one action तो आपको light के पास आना है हलका सा pass आजाओ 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 खीक है now मांशी यहां पर है yes ready three two one action दोस्तों यह image त चाहता हूँ कि इसमें और colors भी आए तो मैं अपने assistant को बोलूगा बिटा lights add कीजिए दोस्तों मैंने अपने assistant को add किया है बिटा light को थोड़ा सा पास लाओ ठीक है अब देख सकते हो कि light को as a model के hair पे दिया गया है और अब मैं अपना camera on करता हूँ और अब देख सकते हो कि मै अच्छा motion मुझे मिला फिर से एक और shot में capture कर रहा हूँ 3 2 1 action देखा दोस्तों बहुत ही अच्छी image capture हुई है अब मैं अपने assistant को बोलूगा दूसरी एक light को add किया जाए और हो सकते तो उसका color भी change रहे है जिससे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर red color है अब मैं दो LED लाइट और मेरी स्ट्रॉब लाइट दोनों का mix करके एक shot बना रहा हूँ 3 2 1 action वाव वाव वन मोर टाइम फिर से मेडम इस नाइस 3 2 1 action तो आप देख सकते हैं दोस्तों कितने ख फोटो capture हुआ है